दोस्तों, Bihar board matric inter pass scholarship 2024 यानी कि 10th 12th pass scholarship 2024 का पैसा आना शुरू हो गया। जी हाँ, ये जो आप अपने सामने मैसेज का स्क्रीनशॉट देख रहे हैं, इसमें क्या लिखा हुआ है ध्यान से देखिए। Your bank account और लास्ट में चार डिजिट दिया हुआ है is credited for scheme मुख्यमंत्री, और यहाँ पर बालिका उत्थान योजना लिखना था लेकिन शॉर्ट में लिखा हुआ है, of raise 25,000 through PFMS on 2/8/2024, 2 अगस्त का ये मैसेज है, ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये जो एसएमएस है ये पैसा आने के बाद आता है, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि ये एसएमएस तो आ जाता है पर पैसा नहीं आता है। फाइनली पैसा आना तो शुरू हो गया है, लेकिन इसके लिए भी आपको एक काम तो ज़रूर करना है। अगर वो काम आप नहीं करते हैं तो फिर आपका पैसा वहाँ से आने के बावजूद आपके अकाउंट में क्रेडिट होने में दिक्कत हो सकती है। देखिए, 26 जुलाई को एक न्यूज़ आया था हिंदुस्तान में कि इंटर उत्तीर्ण लड़कियों को प्रोत्साहन राशि जल्द मिलेगी। ये न्यूज़ जो है 26 जुलाई 2024 का है। इसमें कहा गया था कि जो बिहार बोर्ड से इंटर पास करती हैं लड़कियां, 12 पास करती हैं, उनको पच्चीस हज़ार रुपया प्रोत्साहन राशि मिलता है। इसको लेकर के शिक्षा विभाग की तैयारी चल रही है और पहले चरण में फर्स्ट स्टेप में इसके लिए 400 करोड़ रुपए जारी करने की उम्मीद है और इस 400 करोड़ से 1,60,000 लड़कियों के खाते में राशि जा सकेगी, 25,000 जा सकेगा। और बाकी बच्चों के भुगतान के लिए विभाग लगातार कोशिश कर रहा है। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत इंटर पास सभी अविवाहित यानी अनमैरिड लड़कियों को राज्य की सरकार पच्चीस हजार रुपये की प्रोत्साहन राशि देती है। ये न्यूज़ था 26 जुलाई का और 26 जुलाई का न्यूज आया और देखिए इसके एक हफ्ते 10 दिन होते होते पैसा आना अकाउंट में शुरू हो भी गया। हालांकि अभी बहुत कम बच्चों को ही ये पैसा गया होगा, लेकिन फिर भी आपको 2-3 काम तो कम से कम जरूर करना है। पहला काम तो अपना इनबॉक्स चेक कर लेना है, अपने मोबाइल का इनबॉक्स चेक कर लेना है और खास करके उस मोबाइल का जो मोबाइल नंबर अपने ऑनलाइन करते वक्त दिया था। अगर ये मैसेज नहीं आया है तो अकाउंट चेक कर लेना है, अपना अकाउंट। और अकाउंट कौन सा चेक करेंगे तो देखिए आपके पास अगर सिर्फ एक ही बैंक अकाउंट है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, उसी में पैसा आएगा। लेकिन अगर दो बैंक अकाउंट है तो आपको ध्यान ये देना होगा कि जो आपके आधार कार्ड से सीडेड होगा उसी में पैसा आना है। तो अगर एक से ज़्यादा अकाउंट है तो एक काम ज़रूर कीजिए आप। अगर इससे पहले मान लेते हैं कि पाँच छः महीना या उससे ज़्यादा समय से अगर आपके अकाउंट में ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है तो उसमें या तो 150 आप निकालिए या फिर 150 जमा कीजिए। अगर दो अकाउंट है तो दोनों अकाउंट में यह काम कीजिए। इससे क्या होगा कि आपका अकाउंट जो है अगर किसी कारण से फ्रीज होगा या फिर वो एक्टिव नहीं होगा तो एक्टिव हो जाएगा, और एक्टिव ना होने की स्थिति में ये मैसेज तो आ जाएगा लेकिन अकाउंट में पैसा नहीं आएगा। अगर किसी कारण से आप, आपका अकाउंट नंबर अगर एक्टिव नहीं है, फ्रीज है, तो ये मैसेज आपके नंबर पर आ जाएगा, क्योंकि ये बैंक का मैसेज नहीं है, ये मैसेज बिहार सरकार का मैसेज है। तो ये मैसेज तो आ जाएगा लेकिन बैंक से जो ट्रांजैक्शन का मैसेज आना चाहिए वो नहीं आएगा और आपके अकाउंट में पैसे क्रेडिट नहीं हो पाएंगे। इसलिए इस बात का ध्यान रखना है।
एक बात और मैं बता दूं कि अभी जो है आ, सदन में भी, यानी कि हमारे यहाँ विधानसभा में भी इन सारे मुद्दों को, प्रोत्साहन राशि के मुद्दों को उठाया जा रहा है। ये बीए पास जो पचास हज़ार मिलता है उसका मामला सदन में उठाया गया था, तो लगातार इस पर काम हो रहा है। अभी इंटर का आना शुरू हुआ है, कुछ दिनों के बाद मैट्रिक का आना भी शुरू होगा। अब रही बात कि पैसा आएगा किन बच्चों का, मैट्रिक हो चाहे इंटर हो, दोनों में पैसा सिर्फ उन्हीं बच्चों का आएगा जिनका ready for payment होगा, जिनका सब कुछ सही होगा। और ये चीज़ हम चेक कैसे करेंगे, तो इसका तरीका बड़ा आसान है। सिंपली गूगल में सर्च करना है आपको SkyLight Study लिख करके, और सबसे ऊपर जो रिजल्ट आएगा उसको सिंपली क्लिक करके यहाँ पर ओपन कर लेना है। जब इस वेब पेज को आप खोल लीजिएगा ना, तो यहाँ पर आपको दो पोस्ट देखने हैं। इंटर वालों को ये पोस्ट यानी कि inter pass scholarship 2024 ये वाला खोलना है, मैट्रिक वालों को ये वाला खोलना है। तो जब इस पोस्ट को खोलिएगा तो आपको नीचे बहुत सारे लिंक्स नज़र आएंगे और इस लिंक्स में एक होगा स्टेटस चेक करने का लिंक। हालांकि स्टेटस चेक करने का एक नया लिंक भी आया, एक यहाँ पर है स्टेटस चेक करने का लिंक, और एक आपको और मिल जाएगा पेमेंट लिस्ट न्यू लिंक। तो स्टेटस पहले चेक करना है, अगर स्टेटस में सब सही है तो कोई दिक्कत नहीं है। स्टेटस चेक करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, तो सिंपली जो है हमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना पड़ता है, और रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद जब हम इसको सर्च करेंगे तो हमारे सामने स्क्रीन पर हमारा स्टेटस आ जाएगा। अगर आपका ये लिख रहा है ना आपका एप्लीकेशन मान्य है, भुगतान होने की प्रतीक्षा करें, तो फिर आपको चुपचाप वेट ही करना है और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। और यही नहीं, ये तो मैंने मैट्रिक वालों को दिखाया, अगर इंटर वालों का देखना है तो इंटर वाला पोस्ट हम यहाँ पर खोलेंगे। इंटर वाले पोस्ट में भी नीचे आपको सबसे नीचे वही लिंक्स ढेर सारे मिलेंगे। यहाँ पर भी देखिए पेमेंट लिस्ट यहाँ पर देख सकते हैं आप, न्यू लिंक है, इसको भी खोल करके आप चेक कर सकते हैं, और एक आपका एप्लीकेशन स्टेटस का लिंक है, दोनों में से कहीं से भी चेक कर सकते हैं। तो ये पेमेंट लिस्ट जो न्यू लिंक है ना, उसमें क्या करना है, आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। और इंटर वाले बच्चों का जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है आर से शुरू होता है, आर से डाल करके हम सर्च करेंगे, हमारे सामने बच्चे का डिटेल आ जाएगा। और अगर यहाँ पर ready for payment लिखा हुआ है या फिर अगर इस लिस्ट में आपका नाम शो कर रहा है, मतलब आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, चुपचाप इंतज़ार करना है। लेकिन हाँ, वो काम फिर भी करना है, यानी अपने अकाउंट को एक्टिव रखना है। और उसके लिए अगर कुछ महीनों से आपके अकाउंट में ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है तो आपको उसमें 150 या तो जमा कर देना है या 150 निकाल लेना है, ताकि आपका अकाउंट एक्टिव हो सके। अब यहाँ पर 2023 में matric inter pass करने वाले बच्चे लगातार सवाल करते रहते हैं कि हमारा क्या होगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो 2023 में matric inter pass तो उन्होंने किया, लेकिन उनका छूट गया, मतलब वो किसी कारण से उस वक्त ऑनलाइन नहीं कर पाए। तो ऐसे बच्चे भी बड़े परेशान हैं कि हमको मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये पैसा अब हमको दोबारा मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है। तो ऐसे बच्चों को मैं बता दूं कि देखिए, ये पूरी तरह से बिहार बोर्ड पर डिपेंड करता है। भाई अगर बिहार बोर्ड ने अगर डेट दे दिया, फिर से आपको मौका दे दिया, तब तो आपको दोबारा से ऑनलाइन करने का मौका मिलेगा, अपना फॉर्म भरिएगा और उस वक्त फिर पैसा आ सकता है। लेकिन अगर बिहार बोर्ड ने डेट ना दिया तो फिर कोई संभावना नहीं है। तो इस बारे में पहले से कहना कुछ भी संभव नहीं है, पूरी तरह से डिपेंड करता है तो बिहार बोर्ड पे करता है। देखिए यहाँ पर जो मैंने चेक किया ना, ये जो न्यू लिंक पेमेंट लिस्ट है उसमें डिस्ट्रिक्ट चुन लिया, फिर उस डिस्ट्रिक्ट के अंदर वाला कॉलेज चुन लिया। उसके बाद जब सर्च करेंगे तो उस कॉलेज के अंदर जितने भी बच्चे हैं जिनका जिनका ready for payment है, सब कुछ सही है, जिनका पैसा आने वाला है, उन सब का लिस्ट आपको नजर आ जाएगा यहाँ पर। ऐसे भी आप चेक कर सकते हैं। और मैट्रिक वाला भी सेम वही तरीका है, कि मैट्रिक वाला भी आप न्यू पेमेंट लिस्ट से चेक कर सकते हैं, न्यू पेमेंट लिस्ट में जा करके, और उसमें भी आप चाहें तो पूरे के पूरे स्कूल का पेमेंट लिस्ट चेक कर सकते हैं। और उसके लिए आपको वही नीचे कौन सा लिंक इस्तेमाल करना होगा, तो यहाँ पर है पेमेंट लिस्ट न्यू लिंक, और वही चेक here पर क्लिक करेंगे, अगला पेज खुलेगा। और यहाँ पर भी हमें सिंपली वही करना होगा कि अपना डिस्ट्रिक्ट पहले चुन लेंगे और डिस्ट्रिक्ट चुनने के बाद अपना स्कूल का नाम चुन लेंगे, उसके बाद मेल या फीमेल चुन लेंगे और उसके बाद ready for payment है ही, उसके बाद यहाँ पर हम चुन लेंगे। तो यहाँ पर सर्च करने के बाद उस स्कूल में अगर कोई बच्चा रहेगा तो आ जाएगा। देखिए यहाँ पर डिटेल देखिए, इतने बच्चे हैं जिनका ready for payment है इस स्कूल में जिसको मैंने सर्च किया, और इन बच्चों को कोई टेंशन नहीं है, इनका पेमेंट आने जा रहा है, पैसा आने जा रहा है, और पैसा आने की प्रक्रिया तो वैसे भी शुरू हो ही चुकी है। अब मैट्रिक जैसे ही इंटर वालों का पैसा कंप्लीट होगा, मैट्रिक वालों का भी आना शुरू हो जाएगा। जैसे जैसे वित्त विभाग से पैसे पास होते जाएंगे वैसे वैसे पैसा बच्चों के अकाउंट में चला जाएगा। तो पैसा जाने की यानी अकाउंट में पैसा भेजने की, scholarship का पैसा, protsahan radhi का पैसा 25,000, 10,000, 15,000, 8,000 ये आना शुरू हो चुका है। और भी इसके बारे में जो नया अपडेट आएगा मैं आपके साथ शेयर जरूर करूंगा। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम अगली वीडियो में।